नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsOne11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। बिहार में बहार है, NITISH कुमार है, लेकिन कोरोना का कहर जारी है। अब बिहार में बहार की बात इसलिए जरूरी है क्योंकि इस बार मुख्यमंत्री NITISH कुमार ने प्रवासी मजदूरों के लिए अब नौकरी देने का ऐलान कर दिया और इसके लिए उन्होंने स्किल की मैपिंग की और की जानकारी दी है। सभी अधिकारी जो है उनको उन्होंने आदेश दे दिया है कि वो लोग जो प्रवासी मजदूर हैं उनकी स्किल मैपिंग करें और उसके बाद उसके तहत जो लोग जिस कैटेगरी में हैं उसको उसके हक में नौकरी दिया जाए। दरअसल जिस तरीके से देश में कोरोना का कहर जारी है, इस कोरोना के कहर के बीच में प्रवासी मजदूर जो कि सबसे ज़्यादा दिहाड़ी मजदूर करके अपना पेट पालते थे, उनके ऊपर पड़ आ पड़ी। इसके बाद वो लोग अब अपने घरों को आ गए हैं और सबसे ज़्यादा जो प्रवासी मजदूर थे जो बिहार से बाहर जाने वाले थे प्रदेशों में, वो अब बिहार आ चुके हैं। इस बीच उनके सामने सबसे बड़ी जो समस्या खड़ी हुई है वो है नौकरी, क्योंकि अगर नौकरी नहीं करेंगे तो फिर वो भूखे मर जाएंगे। इसके लिए उन्होंने अब सरकार से नौकरी की मांग शुरू कर दी और खुद मुख्यमंत्री NITISH कुमार पिछले तीन दिनों से लगातार प्रवासी मजदूरों से बात कर रहे हैं। जो लोग क्वारंटाइन सेंटरों में रह रहे हैं वहां पे डायरेक्ट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो रही है और उसके जरिए वो मजदूरों का हाल जान रहे हैं और उनसे बात कर रहे हैं। इसके बाद उन्होंने जो भी अधिकारी थे उनको निर्देश दिया है कि जितने भी प्रवासी मजदूर हैं उनकी स्किल को मापा जाए और उसके बाद उनको नौकरी दिया जाए। आदेश जारी हो चुके हैं और खुद इस बात की जानकारी दी है सूबे के मुख्यमंत्री NITISH कुमार ने। क्या कुछ कहा है मुख्यमंत्री साहब ने, खुद सुनिए।
नहीं तो ये जितने लोग आए हुए हैं ये ठीक है, सब लोगों का क्या अनुभव है उसकी पूरी जानकारी ले लीजिए और किस प्रकार से इन लोगों को यहाँ काम में एकोमोडेट किया जा सकता है। ये हम लोगों की इच्छा है कि अकारण लोगों को बाहर न जाना पड़े, कष्ट नहीं झेलना पड़े और यहाँ बहुत सारा काम है जो किया जा सकता है। तो कई राज्यों में, कई जिलों में बातचीत हो गई, देख लीजिए, देख लीजिए। और सभी डीएम को हम लोग यही कह रहे हैं और यह हम लोगों की इच्छा है कि मैक्सिमम लोगों का एकोमोडेशन हो जाए, अकारण किसी को जाना न पड़े, तो इससे उनको भी लाभ है। और दूसरी बात है कि स्टेट में भी थोड़ा बेहतर स्थिति होगी, यहाँ का भी उद्योग का, व्यापार का और एक्सपेंशन होगा और लोगों को काम मिलेगा, तो इन लोगों को भी काम मिलेगा और हमारे बिहार के अन्य लोगों का भी एकोमोडेशन हो सकता है। तो इस पर सोचना चाहिए और उसी पर काम करिए, ही हम लोगों को कहना है। सब लोगों को आश्वस्त करिए।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।